हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel HSE Paramount में। दोस्तों आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है Piling Work Safety. इस वीडियो में हम जानेंगे कि पाइलिंग वर्क क्या होता है, पाइलिंग वर्क में हमें किन किन हजार्ड्स का सामना करना पड़ता है और उनके प्रिकॉशंस या कंट्रोल मेजर्स क्या हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक चीज़ डिटेल में जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि पाइलिंग वर्क होता क्या है। Pile foundations are the deep foundations that carry heavy concentrated loads and transfer it to underlying competent strata. यानी कि Pile Foundation एक Deep Foundation होते हैं जो किसी भी स्ट्रक्चर के कंसंट्रेटेड लोड्स को सॉइल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब हम जानेंगे प्रोसीजर ऑफ पाइलिंग वर्क, यानी पाइलिंग वर्क का प्रोसीजर क्या होता है। पाइलिंग वर्क के दौरान जिस मशीन को ड्रिलिंग के लिए यूज़ किया जाता है उस मशीन को हम रिग मशीन कहते हैं। जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं ये रिग मशीन है। पाइलिंग वर्क का सबसे पहला जो प्रोसीजर होता है वो होता है केसिंग को फिक्स करना, यानी जिस पॉइंट पे हमें पाइल करना होता है उस पॉइंट पे उस टाया का, इस टाया का हमको पाइल करना होता है उसका केसिंग फिक्स करते हैं। सेकंड जो प्रोसीजर होता है ड्रिलिंग या बोरिंग, यानी रिग मशीन के हेल्प से जिस पॉइंट पे हमको पाइल करना होता है वहाँ के मिट्टी को ड्रिल करके निकाल लिया जाता है। उसके बाद का जो प्रोसीजर होता है वो होता है केज लोअरिंग, यानी जिस टाया और जिस डेप्थ का हमने पाइल किया उसके अकॉर्डिंग उसमें हम रेनफोर्समेंट केज को लोअर कर देते हैं। और सबसे लास्ट जो प्रोसीजर होता है वो होता है ट्रीमी पाइप डाल के उसमें कंक्रीट करना। उसके बाद हमारा जो Pile Foundation है वो रेडी हो जाता है। उसके बाद है दोस्तों हजार्ड्स ड्यूरिंग पाइलिंग वर्क, यानी पाइलिंग वर्क के दौरान हमें किन किन हजार्ड्स का सामना करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे हजार्ड्स ड्यूरिंग बोरिंग या ड्रिलिंग वर्क, यानी बोरिंग या ड्रिलिंग वर्क में हमें किन किन हजार्ड्स का सामना करना पड़ता है। तो सबसे पहला है टॉपलिंग ऑफ रिग मशीन, यानी जिस मशीन से हम पाइलिंग करते हैं वो मशीन टॉपल हो सकता है। नेक्स्ट है अनऑथराइज ऑपरेशन ऑफ मशीन, यानी जो मशीन हो वो अनऑथराइज्ड ऑपरेटर या अनऑथराइज्ड पर्सन ऑपरेट करे। उसके बाद है fall of person in boring hole, यानी जो भी बोरिंग होल होता है उसमें कोई आदमी गिर सकता है। नेक्स्ट है स्पिलेज ऑफ Bentonite Solution और Polymer. Bentonite Solution या Polymer एक तरीके का सॉल्यूशन होता है जिसका यूज ड्रिलिंग के दौरान साइड के वॉल्स को कोलैप्स ना होने के लिए किया जाता है, तो इसका स्पिलेज हो सकता है जो इन्वायरमेंटल के लिए बहुत ही हजार्डस होता है। नेक्स्ट है slip and trip. Bentonite solution या Polymer जो होता है बहुत ही ज़्यादा स्लिपरी होता है और जो पाइलिंग वर्क का एरिया होता है वो हमेशा गीला रहता है, तो वहाँ स्लिप एंड ट्रिप का हजार्ड हमेशा रहता है। उसके बाद है स्विंग एरिया, यानी मशीन का जो स्विंग एरिया होता है उससे कोई आ, मशीन या कोई भी आदमी टकरा सकता है। उसके बाद रेनफोर्समेंट केज लोअरिंग या लैपिंग, उसमें से सबसे पहला जो हजार्ड है वो है टॉपलिंग ऑफ क्रेन, यानी जिस क्रेन से हम केज को लोअर कर रहे हैं वो क्रेन टॉपल हो सकता है। उसके बाद है अनऑथराइज्ड ऑपरेशन ऑफ क्रेन, यानी क्रेन का अनऑथराइज्ड ऑपरेटर या पर्सन द्वारा ऑपरेट करना। नेक्स्ट जो है वो है पर्सन अंडर सस्पेंडेड लोड, यानी जो भी सस्पेंडेड लोड हो उसके नीचे कोई पर्सन का आना।
उसके बाद है फेलियर ऑफ लोड, यानी जो भी लोड हमने लिफ्ट किया लाइक रेनफोर्समेंट केज उसका फेल हो जाना। उसके बाद है फेलियर ऑफ रिगिंग, यानी जो भी हम रिगिंग अटैचमेंट्स यूज़ करते हैं लाइक स्लिंग, डिसैकल, उसका फेल हो जाना। उसके बाद है इलेक्ट्रिक्यूशन ड्यूरिंग केज लैपिंग, यानी केज लैपिंग के दौरान हम वेल्डिंग करते हैं उस दौरान इलेक्ट्रिक्यूशन होने का चांस हो सकता है। उसके बाद है फायर, अगर आसपास कोई मटेरियल हो तो वहाँ फायर हो सकता है। उसके बाद है burn injury. Hazards during concreting work, concreting work में क्या क्या हजार्ड्स होता है? तो सबसे पहला है टॉपलिंग ऑफ क्रेन, यानी जिस क्रेन से हम कंक्रीटिंग कर रहे हैं उसका टॉपल हो जाना। उसके बाद है unauthorised operation of crane. Next जो है फॉल ऑफ ट्रीमी पाइप, यानी ट्रीमी पाइप लोअर करते टाइम वो फॉल हो सकता है। उसके बाद है पर्सन अंडर सस्पेंडेड लोड, यानी सस्पेंडेड लोड यानी जो भी ट्रीमी पाइप हो उसके नीचे कोई आदमी का आना। उसके बाद है फेलियर ऑफ रिगिंग, यानी जो भी रिगिंग अटैचमेंट्स है उसका फेल हो जाना। उसके बाद है टॉपलिंग ऑफ ट्रांजिट मिक्सचर, यानी जो भी ट्रांजिट मिक्सचर हम लाएंगे कंक्रीटिंग के दौरान उसका टॉपलिंग हो जाना। नेक्स्ट जो है स्किन और eye irritation due to contact with concrete, यानी कंक्रीट के कॉन्टैक्ट में आने से स्किन और आई इरिटेशन होना। दोस्तों अब हम जानेंगे प्रिकॉशंस और कंट्रोल मेजर्स, यानी पाइलिंग वर्क के दौरान जो भी हजार्ड्स होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए हमें क्या क्या प्रिकॉशंस या कंट्रोल मेजर्स लेने चाहिए। तो सबसे पहले हम जानेंगे ड्यूरिंग बोरिंग और ड्रिलिंग वर्क। इसमें सबसे पहला है ensure proper levelling and compaction of soil before positioning of rig machine, यानी रिग मशीन को पॉइंट पे पोजीशन करने से पहले सॉइल का प्रॉपर कंपेक्शन और लेवल होना जरूरी है। नेक्स्ट है only authorised and trained operators must be deployed, यानी सिर्फ ऑथराइज्ड और ट्रेंड ऑपरेटर्स ही मशीन को ऑपरेट करें। नेक्स्ट है cover boring holes with mesh, यानी जो भी बोरिंग होल्स हो उसको मेश से कवर कर दें ताकि उसमें कोई पर्सन ना गिरे। Use full body harness near boring hole, यानी बोरिंग होल के पास में फुल बॉडी हार्नेस का यूज़ करें। Use all required PPEs, यानी जो भी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हो रिक्वायर्ड हो उनका यूज़ करें। Next ensure no spillage of bentonite solution, यानी Bentonite Solution का स्पिलेज ना हो। और नेक्स्ट है barricade swing area of rig machine, यानी रिग मशीन का जो भी स्विंग एरिया हो उसको प्रॉपर हार्ड बैरिकेड कर दें। उसके बाद है ड्यूरिंग रेनफोर्समेंट केज लोअरिंग, यानी केज लोअरिंग के दौरान हमें क्या क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए। फर्स्ट है ensure proper positioning of crane on level surface, यानी जो क्रेन हो उसको प्रॉपर लेवल सरफेस पे पोजीशन करें। नेक्स्ट है only authorised and trained operators should be deployed, और सिर्फ ऑथराइज्ड और ट्रेंड ऑपरेटर्स ही क्रेन को ऑपरेट करें। Barricade the working area and provide safety signage, यानी जो भी वर्किंग एरिया हो उसको बैरिकेड करें और उसमें सेफ्टी साइनेज लगा दें। नेक्स्ट है do not go or stand under suspended load, यानी सस्पेंडेड लोड के नीचे ना खड़े हो ना ही किसी को जाने दें। Check lifting point of reinforcement cage before lifting, यानी केज को लिफ्ट करने से पहले उसके लिफ्टिंग पॉइंट को प्रॉपर चेक कर ले। उसके बाद है use tagline rope to control suspended load, यानी जो भी सस्पेंडेड लोड हो उसको कंट्रोल करने के लिए टैगलाइन रोप का यूज़ करें, उसको हाथ से ना पकड़े।
नेक्स्ट है inspect all lifting tools and tackles before use, यानी यूज़ करने से पहले सभी लिफ्टिंग टूल्स एंड टैकल्स को प्रॉपर इंस्पेक्ट कर लें, उसमें कोई डैमेज या क्रैक तो नहीं है। नेक्स्ट है all lifting equipments tools and tackles must have valid TPI certificates, यानी जितने भी लिफ्टिंग टूल्स एंड टैकल्स हो उसके थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट्स होने चाहिए। नेक्स्ट है इंश्योर प्रॉपर केबल कनेक्शन, यानी जब भी हम वेल्डिंग के लिए केबल कनेक्शन करें वो प्रॉपर होने चाहिए। नेक्स्ट है all cable connection must be routed through RCCB thirty milli ampere, यानी जितने भी केबल कनेक्शन हो सबके सब आरसीसीबी के थ्रू रूटेड होने चाहिए। नेक्स्ट है keep fire extinguisher with sand bucket near working area, यानी वर्किंग एरिया में फायर एक्सटिंग्विशर और सैंड बकेट होने चाहिए। उसके बाद है यूज़ ऑल रिक्वायर्ड पीपीईज, यानी जो भी रिक्वायर्ड पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हो उसका यूज़ करें। उसके बाद है during concreting work. Concreting work के दौरान हमें क्या क्या कंट्रोल मेजर्स लेने चाहिए। सबसे पहला ensure proper positioning of crane on level surface, यानी क्रेन को हमेशा लेवल सरफेस में ही पोजीशन करें। Only trained and authorised operator should be allowed to operate crane, यानी ऑपरेटर हो जो वो ट्रेंड हो और ऑथराइज्ड हो। Next do not go or stand under suspended load, यानी सस्पेंडेड लोड के नीचे खड़े ना हो, ना ही किसी को जाने दें। Inspect all lifting tools and tackles before use, यानी सभी टूल्स एंड टैकल्स को यूज करने से पहले इंस्पेक्ट कर ले। उसके बाद use tagline rope during lifting tremie pipe, यानी ट्रीमी पाइप लिफ्ट करते समय टैगलाइन रोप का यूज करें। उसके बाद है all lifting tools and tackles must have valid TPI certificate, यानी जितने भी लिफ्टिंग टूल्स एंड टैकल्स हो इक्विपमेंट्स हो सबका वैलिड टीपीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। Ensure proper access for transit mixture, यानी जो भी हम ट्रांजिट मिक्सचर लाएंगे उसके लिए प्रॉपर एक्सेस होना चाहिए। उसके बाद है use all required PPEs during concreting, यानी कंक्रीटिंग के दौरान जो भी रिक्वायर्ड पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स है उसका यूज करें। नेक्स्ट जो है first aid box must be available in working area, यानी वर्किंग एरिया में फर्स्ट एड बॉक्स अवेलेबल होना चाहिए।
तो दोस्तों I hope आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल HSE Paramount को। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.